नमस्कार दोस्तों मैं हुआ शुकुमार साहू और आप सबका स्वागत करता हूँ लावनिया ग्लोबल करियर प्लानर पे दोस्तों कई लोगों का एक क्वेस्टिन्स था कि सर हुटल मैनेजमेंट करने के बाद हम कितना साल के बाद मैनेजर बनते हैं अच्छा क्वेस्टिन्स है और मैं इसका जवाब देना भी पसंद करूँगा दोस्तों हुटल में मैनेजर बनना बहुत आसान है पर क्या आप में वो स्कील्स है जो एक कमपनी को रिकॉर्मेंट होती है आपके बास क्या वो नॉलेज है जो एक मैनेजर में होना चाहिए अगर है तो दोस्तों आपको मैनेजर बनने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है या कोई भी कमपनी आपको मैनेजर बनने से रोक नहीं सकता दोस्तों यही बज़ा है अगर आप कोई private company में काम करते हैं तो आप खुद का decision का राजा होते हैं आप कभी भी अपना decision ले सकते हैं दोस्तों तीन साल का hotel management का course होता है और चार साल का भी होता है बट कौन सा बहतर है वो आप मेरा next video जरूर देखिए उसमें बताऊंगा कि तीन में वीडियो बनाने वाला हूँ दोस्तों आदे हम जो बात कर रहे हैं कि कितना साल के बाद manager बनते हैं hotel management करने के बाद यह साहए आप लोग हैं बहुत कोई का यह मन में सोच होगा जैसे हम hotel management करते हैं तो हम कितना साल के बाद manager मैनेजर बनते हैं और के लोग तो यह भी सूचते हैं कि जैसे हम होटल मैनेजर करेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों इसमें तिन तरह का रास्ता है एक है होटी प्रोग्राम एक है उटी प्रोग्राम एक है एमटी प्रोग्राम अगर आप एमटी प्रोग्राम मैनेजमेंट ट्रेणी प्रोग्राम में सिलेक्शन आपका होता है तो जाके आप दो साल के बाद मैनेजर बन जाते हैं यह शॉटकट तरीका है मैनेजर बनने का लेकिन ह MT program में selection होना कोई बच्चों का खेल नहीं है उसके लिए आपके पास सब कुछ होना चाहिए जैसे कि मैंने कहा knowledge, ability, सब कुछ होना चाहिए तब ही जाके आप इसको crack कर सकते हैं अन्य था एक college में दोस्तों बहुत सारा ऐसे college जहां हमें देखा है कोई बच्च MT program में selection नहीं हो पाते ठीक है अगर इसमें selection हो गया अगर आपके मैंने passion है कि मुझे manager बनना है तो उस तरह से पढ़ाई करना पड़ेगा आपको उस तरह से dedication देना पड़ेगा अपने आपको college bank नहीं करना है सारे class अच्छा से सुनना है आपको जो training program होगा 6 मेने का या 4 मेने का training में आपको ध्यान से काम करना होगा ठीक है टाइम पे जाना बे टाइम पे आना जो यह industry का नियम तो नहीं है बट industry का एक चले आ रहा है ठीक है तो उसमें आपको वो करना है अगर इसे कर सकते हैं दोस्तों तो empty program में भी आप selection हो सकता है अगर उसमें नहीं हुआ दोस्तों तो आप डिरेक्ट्री सुपर्वाइजर बन सकते हैं अगर आपने H.O.T. पास किये तो H.O.T. प्रोग्राम में अगर आप पास होते हैं तो ये भी 2 साल या 10 साल का समय लगता है आपको ट्रेनिक प्रोग्राम में ये करने के बाद आप सुपर्वाइजर बन सकते हैं दोस्तों अगर इसमें दोने में आपको सेलेक्शन नहीं भी हुआ अगर आप G.S.A. गए गेस्ट सर्विस एसोसेट्स हैं किसीव डिपार्टमेंट में गए फिर भी आप मेनेजर बन सकते हैं तीन साल के अंदर ये हां दोस्तों और आपको टारगेट होना चीए ये टारगेट आप खूद अपने आपके बनाना है मैं नहीं बता सकता कि आप कितना साल के बाद मेनेजर बनेंगे क्योंकि आपका जो इंट्रेस्ट, आपका एबिलिटीज, आपका स्किल्स, आपका नॉलेज आप जानते हैं ये आपका मेनेजर जानते हैं अगर आपको मेनेजर पोजिशन नहीं मिला अगर आप टालेंटेड हैं, अगर आप आप नॉलेजिबल हैं इसलिए मैं बोलता हूँ दोस्तों अगर वो company में आपको promotion नहीं मिला तो कहीं न कहीं आप में problem है या फिर company problem है अगर ऐसा कुछ है तो आप नोकरी छोड़ दीजिए आप दूसरा नोकरी देखिए जहाँ पर आपको next promotion मिल सकता है साथ ही साथ दोस्तों वहाँ पर आप अपना salary का भी high करा सकते हैं salary negotiate कर सकते हैं 30% high होता है जब भी आप एक नोकरी से दूसरा नोकरी में जाते हैं तो minimum 30%, 25%, 28% salary का high होता है तो इसमें होगा क्या आप इक तो mentally fit रह जाएगे कि मुझे salary मिल रहा है साथ ही साथ को promotion भी हो जाएगा ठीक है दोस्तों तो कोई भी नहीं बोल सकते है कि आपको कितना साल में manager आप बन सकते हैं आप 2 साल में manager बन सकते हैं आप 3 साल में manager बन सकते हैं आप 5 साल के बाद ही manager बन सकते हैं कि यह फिर बने के लिवर दस्त मी लगता है क्योंकि पर पर阿们 आ मैनेजर किसे कहते हैं, जो totally department को manage करता है, मैनेजर का जो responsibility है दोस्तों, बहुत ही critical होता है, हर कोई समाल नहीं पाता, क्योंकि आपका responsible रहेगा sales के लिए, marketing के लिए, आपका training and development के लिए, आपका जो staff है, उनका staffing के लिए, तो इस तरह का दोस्तों, उसके बाद आपका management का pressure रहेगा, तो इस तरह बहुत सब्सक्राइब pressure होता है, अगर आप चाहते हैं कि आप, अगर आप सूछते हैं कि आप pressure handle कर सकते हैं, तो आप manager बन सकते हैं, manager बनना कोई बड़ी बात नहीं है, बट manager बनने के बदा को prove भी करना है, कि you are the right person for that position, नहीं तो दोस्तों, आपको नोक्री से हाथ दोना पड़ जाएगा, अप फिर आप बोलेगे कि ये industry बेकार है, ये industry अच्छा नहीं है, मैंने क्यों join किया, तो मैंने पहले बोल दिया है, अगर आपको interest है, आपको ability है, आपके पास ability है काम करने का, तो ही जाके आप industry में join करें, manager हर कोई चाहता है, मैं भी जब college में था, तो मैं भी सुछता था कि मैं कब manager बनूँगा, कब manager बनूँगा, लेकिन ऐसा नहीं है, जब आप industry में जाते हैं, तो आपको समझ में आता है, industry है, क्या, इसमें कितना मेहनत है, I hope आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया दोस्तों, तो like, comments और share जड़ू कीजिए, अगर आप पहले बार हमारा इस वीडियो में आये हैं, हमारा चैनल पर आया हैं, तो subscribe करना ना बोलें, साथ ही साथ जो लाल बटन दिख रहा है, जो घंटी दिख रहा है, उसे दबा दीजिए, ताकि आपको हमारा जो next वीडियो है, बहुत ज़्यादा काम आ सकता है, अगर हाँ, तो जरूर आप subscribe कर लिजिए, thank you so much for watching this video and take care, जय हिन्द!